तो Candidate के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, जो भी Candidate अपना नाम चेक कर सकते हैं, उसमें जो भी सिलेक्शन हुआ है उनका विथ एड्रेस के साथ आपका पूरा कंप्लीट नाम दिया हुआ है। जो भी यदि सिलेक्टेड Candidate हैं जिनका भी, और रिजर्व लिस्ट भी आपकी जारी अभी तक नहीं की गई है, लेकिन रिजर्व लिस्ट आपकी ज़रूर होती है। जो भी Candidate यदि वहाँ पे सिलेक्टेड Candidate Candidate में से नहीं पहुँचते हैं तो ज़रूर आपका सिलेक्शन हो जाता है दूसरे जो रिजर्व Candidate होते हैं उनका। उसके बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। joining लिस्ट का बारे में पहले मैं आपको दिखा देता हूँ किन किन Candidate का सिलेक्शन हुआ है और किन Candidate के किस स्टेट के सबसे ज़्यादा Candidate पास हुए हैं। स्क्रीन पे आप लिस्ट देख सकते हैं जो कि आपकी रिजल्ट जारी की हुई की लिस्ट है, जिसमें आप कंप्लीट देख सकते हैं। जो Notification जो पब्लिश हुई थी वो आपकी दो बार आपकी पब्लिश हुई थी। पहले एलडीसी, सीएमडी और सीटीआई की वैकेंसीज आउट की गई थी अगस्त 2021 में। उसके बाद में नवंबर में आपकी एमटीएस की वैकेंसीज आउट की गई थी, जिसमें आपके सिलेक्टेड Candidate की कंप्लीट लिस्ट आपको दे दी गई है, जिसमें आप देख सकते हैं एलडीसी ईएसएम के दो Candidate सेलेक्टेड हुए हैं, जो कि आपके जबलपुर एमपी के और जबलपुर एमपी दोनों ही Candidate आपके जबलपुर एमपी के ही रहने वाले हैं, जिनका नाम आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। और जो भी एक्स सर्विसमैन Candidate हैं, इसलिए दो वैकेंसी आपकी चली गई। आपकी दो भी दो वैकेंसी जो भी टोटल नीचे दी गई थी उसमें कि दो वैकेंसीज आपकी एक्स सर्विसमैन के लिए आपके ऑथराइज हैं। उसके बाद में आप देख सकते हैं अनिल आपके अदर के Candidate हैं, जिनका हरियाणा जींद से बिलोंग करते हैं, उनका सिलेक्शन। उसके बाद में आप देख सकते हैं यूआर के दो दुबे हैं, उनका भी सिलेक्शन हो चुका है, जो आपके जबलपुर के ही रहने वाले हैं। उसके बाद में लखेरा जी है, उनका आपका सिलेक्शन हो चुका है, जो बीना के हैं, सागर के एमपी के रहने वाले हैं। उसके बाद में मोहम्मद जिनका सिलेक्शन हो चुका है, जो भी अपने दमोह है, आप एमपी के रहने वाले हैं। उसके बाद में सोलंकी जो कि आपके महू के रहने वाले हैं, जो भी एमपी के ही रहने वाले हैं। उसके बाद में ओबीसी के जो आप Candidate हैं, जिनका आपका झारखंड के रहने वाले हैं, उनका अभी आपका आदित्य नाम है, इनका भी सिलेक्शन हो चुका है। इसके बाद में ईडब्ल्यूएस के Candidate देख सकते हैं, मधुर जो Candidate हैं उनका भी सिलेक्शन हो चुका है, जो कि देवास एमपी के सिलेक्शन किया है, एमपी के हैं। उसके बाद में अनुराग गुप्ता जो कि आपके एमपी जबलपुर के ही रहने वाले हैं, सभी ने जबलपुर के ही Candidate लगभग आपको मिल रहे हैं, उन्होंने अपना छक्का मार दिया है वहाँ पे। उसके ने उन्होंने आपका सिलेक्शन कम, कम से कम पूरे Candidate जबलपुर के ही और या एमपी के ही रहने वाले हैं। तुलसीराम जिनका सिलेक्शन हुआ है वो भी आपके महू के एमपी के ही रहने वाले हैं। उसके बाद में अंकित आपका राठौर हैं जो कि एमपी के रहने वाले हैं। उसके बाद में राहुल चौधरी आपका रोहित चौधरी जो कि यूपी के रहने वाले हैं। उसके बाद में आपका आदित्य आपके कुमार हैं जो भी जो जिन्होंने आपका एमपी के ही रहने वाले हैं, सियोनी के आपके रहने वाले हैं। उसके बाद में एससी की Candidate सीएमडी में जो सिविल मोटर ड्राइवर की वैकेंसी थी, इतनी आपकी आठ पोस्ट थी, जिसमें आपके सभी को सिलेक्टेड कर लिया गया है। इसके बाद में आप देख सकते हैं जो कि आपका दुर्गेश जो कुमार हैं वो भी यूपी गोरखपुर के रहने वाले हैं। ईडब्ल्यूएस के जो Candidate हैं वो आपके हरियाणा से बिलोंग करते हैं, उनका सिलेक्शन हो चुका है। उसके बाद में सीटीआई का देख सकते हैं, सिविल इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी थी, अदर की आपकी वैकेंसी थी दोनों, उसमें आपका हरीश यादव का झुंझुनू के Candidate हैं, जो पचेरी खुर्द के झुंझुनू के स्थित हैं, वहीं के उनका सिलेक्शन हो चुका है। उसके बाद में डिम्पल आपका रेकवार जो है, उनका भी यूआर से है, पिलाने की रहने वाली झुंझुनू की दोनों आपके सीटीआई में सिलेक्शन हो चुका है। झुंझुनू के टीआई की Candidate हैं, दोनों झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट के राजस्थान के ही आपके आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद में चौकीदार के देख सकते हैं, पटेल जो कि एमपी जबलपुर के ही रहने वाले हैं। उसके बाद में आप मौर्य हैं जो कि आपके यूपी के रहने वाले हैं मैसेंजर में, ओबीसी में, उसके बाद में मैसेंजर, उसके बाद में दोबारा से वैकेंसी है जिसमें आपके कोस्टा जो है वो जबलपुर एमपी से रहने वाले हैं। जिसके बाद में ईडब्ल्यूएस के जो Candidate हैं उनका देख सकते हैं जो कि आपके भोपाल से रहने वाले हैं, बेल के पास में मैसेंजर में उनका शिवम सिंह का सिलेक्शन हो चुका है। उसके बाद में जो हितेश हैं यूआर के Candidate हैं जो गार्डनर के लिए हैं, जो कि राजस्थान अलवर से बिलोंग करते हैं, उनका सिलेक्शन हो चुका है। उसके बाद में आपका राकेश हैं जो आपके भरतपुर के रहने वाले हैं Candidate, राजस्थान के ही Candidate रहने वाले हैं, उनका भी सिलेक्शन हो चुका है गार्डनर में। उसके बाद में तीसरा जो गार्डनर की वैकेंसी थी उसमें राजा रजक जो आपके होशंगाबाद एमपी के ही Candidate हैं। तो आप देख सकते हैं पूरे लगभग Candidate ही एमपी के सिलेक्टेड हुए हैं। आपका भी जिनमें यदि कोई नाम बॉक्स में जरूर comment करें, इनके लेटर भी पहुंच गए होंगे, यदि लेटर नहीं भी पहुंचा है किसी भी कारण तो आप एक बार वहां इस लिस्ट को लेके जाके वहां पे पहुंच सकते हैं। इसमें कंप्लीट दिया गया है जो भी आपको मैंने बताया था। सिलेक्टेड Candidate को सिविल एडम जो ऑफिस है वहाँ पे एस, एस टी सी में वन सिग्नल सेंटर में आपको पहुंचना होगा, वहीं पे आपको पूरा कंप्लीट डॉक्यूमेंट के साथ रिपोर्ट करना होगा। 10 नवंबर से पहले पहले रिपोर्ट आपको करना है वहाँ पे जितने भी Candidate जो भी सिलेक्शन सिलेक्टेड Candidate है उनको। उसके बाद में आपका वहीं पे जबलपुर में ही मेडिकल होने वाला है। रिजर्व लिस्ट भी आपकी रहती है, लेकिन इसमें सिलेक्टेड Candidate की ही लिस्ट जारी की गई है। रिजर्व लिस्ट आपकी शो नहीं की गई है। यदि इनमें सभी Candidate में से कोई भी Candidate वहाँ पे ज्वाइनिंग के लिए नहीं पहुँचता है या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं पहुँचता है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा नेक्स्ट Candidate के लिए। जो भी आपका ज्वाइनिंग लेटर या डोवी लेटर आपके साथ वहाँ पास पास पहुँच जाएगा। आपके पास जो भी रिजर्व में Candidate 1 नंबर पे हैं, जैसे ही आपके जैसे इसमें रिजर्व Candidate इस प्रकार से रखे जाते हैं, अदर में जैसे आपकी वैकेंसी अलग अलग से एक एक Candidate रखे जाएंगे। इसमें आपकी ओबीसी की वैकेंसीज है, मैं जैसे मैसेंजर की, तो उसमें एक ओबीसी का Candidate रिजर्व के लिए रखा जाएगा। इसी प्रकार कैटेगरी वाइज और आपकी जो, आ, जो भी ट्रेड वाइज है उसमें सभी में आपकी एक एक Candidate रिजर्व रखा जाता है। यदि वह Candidate नहीं आता है रिजर्व वाला भी, तो सेकंड रिजर्व Candidate को बुलाया जाता है। इसी प्रकार का रिजर्व लिस्ट आपकी चलती रहती है और आपका रिजर्व लिस्ट जो दो-दो साल तक भी क्लियर होती है। तो आप देख सकते हैं आपका भी आने का सिलेक्शन का चांसेज है। जो भी Candidate बाकी के बच गए उन Candidate का भी चांस हो सकता है। ये इनके अलावा भी जो Candidate यदि नहीं पहुंचते हैं तो उनका भी सिलेक्शन होने के चांसेज हैं।
पहुँचते किस कारण नहीं है, ये बता दो, बता देता हूँ आपको। बहुत सारी वैकेंसियाँ एक साथ निकली हुई हैं। कहीं जो भी ऐसे Candidate हैं जो कि वहीं दूसरी जगह ज्वाइन कर लिया होगा या दूसरी जगह सिलेक्शन हो गया, अच्छी पोस्ट पे उनका सिलेक्शन हो गया, तो इसी कारण आपके Candidate ज्वाइन नहीं कर पाते हैं, इसी कारण वहाँ वैकेंसी खाली चली जाती है और नेक्स्ट ज्वाइनिंग के लिए आपको बुलाया जाता है। तो जितने भी Candidate हैं जिनका सिलेक्शन हुआ है, जितने भी Candidate रिजर्व में हैं, उनके लिए आप अपने आरटीआई लगा के पूछ सकते हैं कि कितनी रिजर्व में आप एक नंबर पे हैं, दो नंबर पे हैं, आरटीआई से आपको पता चल जाएगा। इसके अलावा जो भी किसी भी प्रकार की कोई क्यूरी है इससे संबंधित, भर्ती से संबंधित, आप comment बॉक्स में comment करें। धन्यवाद दोस्तों।